Hello students, मैं आपका दोस्त अमित वेलकम करता हूं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही होगा कि आज की इस वीडियो सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रोडक्शन मैनेजमेंट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर के बारे में कि किस प्रकार के आपको क्वेश्चन, आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे आपके प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में। तो यार वीडियो को आप कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर आपको जो है आपका पेपर हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आपके लिए अवेलेबल है, तो जो आपके लिए सूटेबल लैंग्वेज हो आप उसको यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अपने सभी दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दें, ताकि वे भी अपने प्रीवियस ईयर में जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे गए थे उनकी भी जानकारी उन तक पहुंच जाए। और फ्रेंड्स, आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिलती रहे। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो के एंड में कमेंट कर कर बताना है कि मेरे द्वारा प्रोवाइड कराया गया आपको ये वीडियो कैसे लगा। आप हमें अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर देकर बताएं। तो यहाँ पर जैसे कुछ नोट्स आपको दिए गए हैं, पेपर सॉल्व करने का टाइम आपका दो घंटे तीस मिनट होता है और मैक्सिमम आपके पचास नंबर का पेपर होता है। तो यहाँ पर आपका पहला नोट दिया गया है कि अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और यहाँ पर आपके पांच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और पांच में जैसे आपके तीन पार्ट होते हैं, उन तीन पार्ट्स में किसी दो पार्ट को आपको अटेम्प्ट करना रहता है और यहाँ पर पर क्वेश्चन आपका एक पाँच नंबर का रहता है। ठीक है, यहाँ पे आपका एक और इंस्ट्रक्शन दिया गया है, इसको भी आप ज़रूर पढ़ लिया करिए। यहाँ पर लिखा गया है कि स्टूडेंट्स आर एडवाइस टू, यहाँ पर थोड़ा सा कुछ दिख नहीं रहा है, specially check the numeric data of questions paper in both version, यानी कि आपको कहा गया है कि जो न्यूमेरिकल्स डाटा हैं आप हिंदी में भी मैच कर लें और इंग्लिश में भी मैच कर लें। If there is any difference difference in Hindi translation of any question, यदि हिंदी ट्रांसलेशन किसी क्वेश्चंस में गलत हो तो the students should answer the question according to the English version. आपको यदि आपका हिंदी वाला क्वेश्चन में कहीं मिसप्रिंट है तो आपको इंग्लिश वाले क्वेश्चन को अप्रोच करके ही उसको सॉल्व करना है। तो ये आपके लिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि यदि आपका कभी हिंदी में क्वेश्चंस गलत होता है तो आपका हिंदी वाला गलत मान लिया जाता है, आप इंग्लिश वाले को ही देखकर वहाँ पर क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट यहाँ पर नोट्स थी। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इसको भी नहीं पढ़ते हैं, तो आप इन सारी नोट्स को पढ़ने अच्छे से पढ़ लिया करें, उसके बाद आप क्वेश्चन अपना सॉल्व किया करें। तो चलिए हम यहाँ पर क्वेश्चंस पेपर को हिंदी में देख लेते हैं, साथ ही साथ इसको मैं इंग्लिश में पूरा एक्सप्लेन करते जाऊँगा कि जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर फ्रेंड्स फेस करनी नहीं पड़ेगी।
तो यहाँ पर आपका फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन ही पूछा गया था जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक का है, भी है कि ब्रेक इवेंट चार्ट क्या होती है, इसका उद्योगों में उपयोग कहाँ पर किया जाता है। तो आपको बताना है कि what is break even chart, motion and its uses in industry. तो ये क्वेश्चन आपका फ्रेंड्स थ्योरी के पर्पज़ से भी इम्पोर्टेंट है और इसका प्रैक्टिकल भी होता है। तो ये प्रैक्टिकल में भी आपका बहुत पूछा जाता है कि ब्रेक इवेंट पॉइंट क्या होता है। तो इसको आप अच्छे से ज़रूर याद रख लें कि क्योंकि जब एग्जामिनर आता है तो वहाँ से आपके प्रैक्टिकल में ये टॉपिक भी आपका काफ़ी ज़्यादा बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था कि रूटिंग तथा शेड्यूलिंग में के कार्यों का वर्णन करना था। आपको बताना था कि रूटिंग क्या होती है, शेड्यूलिंग क्या होती है, उसके बारे में था। तो describe the functions of routing and scheduling. Next question की बात करें तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था कि हम गैंट चार्ट क्यों बनाते हैं, क्या यह हिस्टोग्राम ही है। आपको बताना है कि हम गैंट चार्ट क्यों बनाते हैं, आपको पूरा उसका डायग्राम के साथ बनाना है कि गैंट चार्ट क्या होता है और साथ ही बताने हैं कि गैंट चार्ट भी क्या हिस्टोग्राम ही होता है, आपको उसके बारे में एक्सप्लेन करना है। और आपको यहाँ पर तीन में से कोई दो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और एक क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट आपका यहाँ पर फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित के कुछ कारक बताइए। तो maintain a few factors affecting, यहाँ पर आपको बताने थे, इनकी डेफिनेशन लिखनी थी कि उत्पादन की गुणवत्ता क्या होती है और निरीक्षण की गुणवत्ता क्या होती है, quality of product and quality of inspection क्या होते हैं, इनके बारे में यहाँ पर डिस्क्राइब करना था, पूरा लिखना था। नेक्स्ट आपके क्वेश्चंस की बात करें तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था कि पी चार्ट की आपको विवेचना करनी थी। आपको बताना था कि पी चार्ट क्या होता है, इस चार्ट पर कंट्रोल सीमाएँ कितनी रखी जा रखी जाती हैं। आपको बताना था कि पी चार्ट क्या होता है, यानी कि describe a P chart, where do we put control limits on this chart. हम यहाँ पर कंट्रोल लिमिट कितनी रखते रख सकते हैं या कितनी रखी जाती है पी चार्ट में, आपको यहाँ पर बताना था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन की बात करें तो टी क्यू एम के कॉन्सेप्ट की विवेचना करनी थी। आपको यहाँ पर बताना था कि टी क्यू एम के कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना था। यहाँ पर भी आपको तीन में से दो क्वेश्चन ही सॉल्व करने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर था क्वेश्चन नंबर तीन कि डबल सैम्पलिंग प्लान क्या है, क्या डी एस पी यानी कि डबल सैम्पलिंग प्लान में किसी लोट अथवा बैच एक ही सैंपल्स के आधार पर नकारा जा सकता है, नकारा जा सकता है तो क्यों, और नहीं नकारा जा सकता तो क्यों नहीं, आपको इसको बारे में पूरा एक्सप्लेन करना था। आपको यहाँ पर बताना था कि what is double sampling plan, can we reject a lot of, can we reject a lot और Batch on the every first sample कह सकते हैं एंड टीएसपी। तो ये आपका पूरा क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था कि एक आदर्श ओसी कर्व बनाना था, आपको उसका डायग्राम बनाना था, उसके बारे में पूरा एक्सप्लेन करना था। Draw a ideal OC curve and explain it. Ideal OC curve क्या होता है उसके बारे में आपको पूरा एक्सप्लेन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था कि घरेलू उपयोग के किसी नवीन उत्पादन की लागत आकलन की विधि पर चर्चा आपको यहाँ पर करनी थी। आपको यहाँ पर बताना था कि discuss cost estimate procedure for a new product for domestic use. तो तीन में से आपको किसी दो क्वेश्चंस को ही यहाँ पर अटेम्प्ट करना था। नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करें तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था कि डिप्रिसिएशन क्या है, इसकी गणना की एक विधि के बारे में लिखें। तो आपको पहले बताना था, इसकी डेफिनेशन लिखनी थी कि डेप्रिसिएशन क्या होता है, साथ ही साथ इसकी जो है एक विधि भी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करनी थी, आपको एक मेथड बताना था डिप्रिसिएशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि क्यूसी टूल को के बारे में लिखिए तथा सिक्स सिग्मा गुणवत्ता स्तर की विवेचना करिए। आपको बताना था write QC tool and explain six sigma quality level. तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अगले बार भी यहाँ पर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट आपका है ओवरहेड लागत क्या होती है, आपको उत्पादन में इनको कम करने की आवश्यकता क्या है उसके बारे में आपको बताना था। What are overhead cost in manufacturing, why we need a reduce them, यानी कि ओवरहेड लागत क्या होती है उसको हम उत्पादन में किस प्रकार कम कर सकते हैं। ठीक है, तो ये, ये जो आपका फ्रेंड्स सिक्स सिग्मा है ये भी आपका बात करें हम प्रैक्टिकल वे में तो यहाँ पर भी आपसे एग्जामिनर पूछ लेता है कि सिक्स सिग्मा भाई क्या है बताइए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था यहाँ पर कि वर्कमैन कंपनसेशन अधिनियम बताइए। आपको वर्कमैन के जो कंपनसेशन एक्ट थे उसके बारे में आपको लिखना था। नेक्स्ट की बात करें तो आईएसओ 9000 पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। आपको बताना था कि आईएसओ आपका 9000 का जो अधिनियम है वो क्या था उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था, इस पे आपको डिस्क्राइब करना था, यानी कि डेफिनेशन लिखनी थी, उसके बारे में पूरा एक्सप्लेन करना था कि शेड्यूल रख रखाव क्या होता है और ब्रेक डाउन रख रखाव क्या होता है उसके बारे में आपको बताना था। Schedule maintenance and breakdown maintenance क्या होते हैं उसके बारे में आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना था। तो ये आपका पूरा फ्रेंड्स पेपर पैटर्न था Production Management का। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट कर कर हमें बता सकते हैं कि मेरे द्वारा प्रोवाइड कराई गई ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी। तो इंग्लिश वाले Students के लिए चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये आपका इंग्लिश वाला टर्म हो जाता है, ठीक है। आपको इसकी मैं पीडीएफ अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहां से जाकर आप इसकी पूरी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दें। तो thank you आप सभी का वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, have a nice day and thank you आप सभी का वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए।